नमस्कार, यह वीडियो Uttar Pradesh की योगी सरकार द्वारा पिछले पाँच वर्षों के mega project का पार्ट टू है। पार्ट वन हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो को देखने के बाद आप हमारा पहला पार्ट भी देख सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इस पार्ट टू में हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं eastern dedicated freight corridor की। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे देश में यात्री ट्रेन और मालगाड़ियां दोनों एक ही पटरी पर चलती हैं और हम यही भी जानते हैं कि मालगाड़ियां बहुत धीमी गति से चलती हैं और ऐसे में कई बार मालगाड़ियों को रास्ता देने के लिए यात्री ट्रेनों को रोका जाता है। इससे दोनों ट्रेनें विलंब से चलती हैं। आज जब दुनिया की बड़ी आर्थिक शक्ति बनने की दिशा में भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है, तब बेहतरीन कनेक्टिविटी देश की प्राथमिकता होनी चाहिए और इसी को ध्यान में रखते हुए भारत में डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर को तेजी से स्थापित किया जा रहा है, जिसमें से एक डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है eastern dedicated freight corridor. वैसे तो यह पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर अठारह छप्पन किलोमीटर लंबा है। यह लुधियाना पंजाब के पास साहनेवाल से शुरू होता है और हरियाणा, Uttar Pradesh, बिहार, झारखंड राज्यों से होकर पश्चिम बंगाल के दनकुनी पर समाप्त होता है। लेकिन यह eastern dedicated freight corridor Uttar Pradesh के लिए एक बड़ा वरदान साबित होने वाला है, क्योंकि इस कॉरिडोर का पचहत्तर प्रतिशत भाग सिर्फ Uttar Pradesh के अंदर आता है। आपको बता दें कि इस डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के स्थापित होने की वजह से स्थानीय उद्योगों जैसे कि एल्यूमिनियम, डेयरी, कपड़ा उत्पादन, कांच के सामान, पॉटरी, हींग उत्पादन, ताले, हार्डवेयर, इन सब उद्योगों के लिए यह कॉरिडोर एक बड़ा वरदान साबित होने वाला है। इन सब के अलावा मालगाड़ियों की गति को भी एक बूस्ट मिलेगा, चूंकि हम जानते हैं कि अभी मालगाड़ियां सिर्फ पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटे से चलती हैं, लेकिन जब यह डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर स्थापित हो जाएगा तो यह स्पीड बढ़कर लगभग पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की हो जाएगी। कुल मिलाकर यह कॉरिडोर Uttar Pradesh के लिए तो जरूरी है ही, उसके, उसके साथ साथ हमारे देश की एक बहुत बड़ी जरूरत भी है, जिसे जल्द से जल्द पूरा करना ही भारत सरकार का उद्देश्य होना चाहिए। जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक इसका तीन सौ संतानवे किलोमीटर का मार्ग ऑपरेशनल हो चुका है, बाकी का मार्ग भी जल्द ही ऑपरेशनल हो जाएगा। Eastern dedicated freight corridor के बाद आता है डिफेंस कॉरिडोर। यह डिफेंस कॉरिडोर Uttar Pradesh के लिए बेहद महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट होने वाला है, क्योंकि इससे Uttar Pradesh के सबसे पिछड़े क्षेत्र यानी कि बुंदेलखंड का भी विकास तेजी से होगा। आपको बता दें कि इसके बारे में हम डिटेल में बात नहीं करेंगे, क्योंकि इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो हमने पिछले दिनों ही अपलोड किया है। तो अगर आप इसके बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप हमारा वो वीडियो देख सकते हैं, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। डिफेंस कॉरिडोर के बाद आता है integrated industrial township at Noida. आपको बता दें कि यह प्रोजेक्ट डीएमआईसी प्रोजेक्ट का हिस्सा है। उम्मीद है कि आप डीएमआईसी प्रोजेक्ट के बारे में जानते होंगे। अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि डीएमआईसी हमारे भारत का ही नहीं विश्व का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट है, जिसके तहत भारत में विभिन्न एक्सप्रेसवे, इंडस्ट्रियल हब और स्मार्ट सिटीज को डेवलप किया जा रहा है, जिसमें चार इंडस्ट्रियल और स्मार्ट सिटीज को लॉन्च भी किया जा चुका है, जिनमें शामिल है Ahmedabad Dholera special investment region जो कि गुजरात में बनकर तैयार हो रही है, सेंद्रा बिनकिन इंडस्ट्रियल पार्क जो कि महाराष्ट्र औरंगाबाद में बनकर तैयार हो रही है, इंटीग्रेटेड industrial township और विक्रम उद्योगपुरी जो कि मध्य प्रदेश के उज्जैन में बनकर तैयार हो रही है, और चौथे नंबर पे आती है इंटीग्रेटेड industrial township project जिसे दादरी Noida गाजियाबाद इन्वेस्टमेंट रीजन भी कहा जाता है। इस पूरे INDUSTRIAL SMART CITY का एरिया लगभग 200 स्क्वायर किलोमीटर का है और इस पूरे SMART CITY को वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ डेवलप किया जा रहा है, जिसमें आपको water treatment plant, solid water treatment plant, sewer treatment plant, solid waste treatment plant मिलेंगे। इसके अलावा रोड नेटवर्क में 30 मीटर से लेकर 80 मीटर तक चौड़े रोड मिलेंगे। इसके अलावा इसमें अनइंटरप्टेड वाटर सप्लाई मतलब कि 24 घंटे बिजली और पानी की सुविधा होगी। मॉनिटरिंग के लिए एक स्क्वाडा मतलब कि हाईटेक सिक्योरिटी की व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए कंट्रोल रूम भी बनाए जाएंगे। आपको बता दें कि इस पूरे शहर को residential, commercial, industrial, public facility zone और ग्रीन जोन में डिवाइड करके डेवलप किया जा रहा है। अभी इस प्रोजेक्ट में जोर शोर से काम चालू है। यहाँ पर कंपनियां भी आना शुरू हो चुकी हैं और कई सारी कंपनियां ऑपरेशनल लेवल पे काम भी कर रही हैं। इस पूरे प्रोजेक्ट से Uttar Pradesh को एक नई पहचान मिली है, जिसकी वजह से Uttar Pradesh में जॉब्स और बिजनेस के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज भी पैदा हुई हैं। इंटीग्रेटेड INDUSTRIAL township Noida के बाद अब आता है दिल्ली गाजियाबाद मेरठ RRTS। राजधानी दिल्ली से मेरठ के बीच यातायात में लोगों को भीड़ और प्रदूषण से निजात दिलाने के लिए रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम यानी कि RRTS project पर तेजी से काम चल रहा है। यह प्रोजेक्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम में एक नई क्रांति लेकर आएगा, क्योंकि लोग दो शहरों के बीच की दूरी एक घंटे से कम समय में तय कर सकेंगे। आपको बता दें कि इस पूरे RRTS परियोजना को तीन कॉरिडोर में डेवलप किया जा रहा है। इसका पहला कॉरिडोर होगा दिल्ली गाजियाबाद मेरठ, दूसरा कॉरिडोर होगा दिल्ली गुरुग्राम अलवर और तीसरा कॉरिडोर होगा दिल्ली पानीपत। इसके पहले कॉरिडोर के निर्माण के अंतर्गत गाजियाबाद से काम की शुरुआत पहले ही हो चुकी है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम यानी कि एनसीआरटीसी द्वारा इस पूरे प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है। भारत में लागू होने वाली अपनी किस्म की यह पहली परियोजना है। अभी तक मेट्रो के जरिए लोग शहर के अंदर सफर करते थे, लेकिन RrTS की मदद से एक शहर से दूसरे शहर के बीच में भी यात्रा आसान हो जाएगी। मेट्रो और भारतीय रेल से बहुत अलग इन ट्रेनों की बहुत अलग खूबियां हैं। यह ट्रेन लगभग 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती हैं और 60 मिनट से कम समय में ही ये दिल्ली से मेरठ की दूरी तय कर पाएंगी। इस पूरे प्रोजेक्ट की और भी कई प्रमुख बातें हैं जो मैं आपको बता देता हूं। आपको बता दें कि जो भी रेलवे स्टेशन इस पूरे RrTS project के तहत बनाए जाएंगे, उन रेलवे स्टेशन पर हर 5-7 मिनट में आपको ट्रेन मिलने की सुविधा होगी। इस पूरे कॉरिडोर में लगभग 22 रेलवे स्टेशन का निर्माण कराया जाएगा। आपको जानकर खुशी होगी कि इस पूरे रैपिड रेल कोच का निर्माण गुजरात के सावली में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। अब इस पूरे प्रोजेक्ट में जो 22 स्टेशन का निर्माण करना है उनके नाम भी मैं आपको बता देता हूं। इनमें पहला रेलवे स्टेशन है निजामुद्दीन या फिर सराय काले खां, new Ashoknagar, Anand Vihar, Sahibabad, Ghaziabad, Guldar, Duhai EPE, Muradnagar, Modi Nagar south, Modi Nagar north, Meerut south, Pratappur, Rithani, Shatabdi Nagar, Brahmapuri, Meerut circle, Vaishali, Begumpul, MES colony, Darauli, Meerut north और मोदीपुरम। ये सारे स्टेशन इस पूरी परियोजना के तहत बनाए जाएंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात की जब भविष्य में यात्री इस पूरी परियोजना के तहत चलने वाली रेलों में यात्रा करेंगे तो उनसे कितना किराया वसूला जा सकता है। आपको बता दें कि अभी सरकार द्वारा जो अनाउंसमेंट किया गया है उसके तहत प्रति यात्री लगभग एक सौ पैंसठ रुपये किराया होगा।
अगर आप यही भी जानना चाहते हैं कि यह पूरा कॉरिडोर कितनी लागत से बनकर तैयार हो रहा है तो आपको बता दूं कि यह पूरा कॉरिडोर लगभग तीस हज़ार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की लागत से बनकर तैयार होगा। और बात करें इस पूरी परियोजना के ऑपरेशनल होने की तो आपको बता दें कुल बयासी दशमलव एक पाँच किलोमीटर लंबे रूट में से सत्रह किलोमीटर का रूट मार्च दो हज़ार तेईस तक ऑपरेशनल होगा और बाकी का कार्य दो हज़ार पच्चीस तक कंप्लीट किया जाएगा। बात करें इसके रिसेंट स्टेटस की तो आपको बता दें कि बयासी दशमलव एक पाँच किलोमीटर लंबे रूट पर नौ किलोमीटर से अधिक का वायडक्ट तैयार हो चुका है, जिसमें नौ सौ से अधिक पिलर बनाए जा चुके हैं। चालीस किलोमीटर लंबे कॉरिडोर का फाउंडेशन कार्य भी पूरा हो चुका है। इस निर्माण में अब तक लगभग दो दशमलव छह पाँच लाख मीट्रिक टन का सीमेंट और एक दशमलव दो लाख मीट्रिक टन स्टील का उपयोग किया जा चुका है। ग्यारह सौ से ज्यादा इंजीनियर और दस हजार से ज्यादा मजदूर दिन रात विभिन्न साइटों पर कार्य कर रहे हैं। पहली बार किसी परियोजना में सोलह लॉन्चिंग जेंट्री एक साथ कार्य कर रही हैं और यही वजह है कि यह प्रोजेक्ट काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है। आपको बता दें कि यह प्रोजेक्ट Uttar Pradesh के साथ साथ दिल्ली के लिए भी एक बहुत बड़ा वरदान साबित होगा, क्योंकि दिल्ली का प्रदूषण लेवल कितना ज्यादा है यह चीज हम बड़े अच्छे से जानते हैं। लेकिन जब यह प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा तो एक रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली के प्रदूषण में भारी कमी देखने को मिलेगी और इसके साथ साथ दिल्ली की सड़कों पर लगने वाले जाम से भी निजात मिल सकेगा। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो उसको लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि भविष्य में हम कोई भी ऐसा वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।